तूडेंट से मैं यही कहूँगा कि आपको अपनी एनर्जी को इक्वली डिस्टिबूट करणा चाहिए सभी विश्वों में बराबर बराबर आपके पास पढ़ाई के लिए दो गंटे हैं तो उन गंटों में हर सब्जेक को समान भाव से पढ़िए अपने समय को इक्वल डिस्टिबूट करिए साथियों आपने देखा होगा टीछर्स मातापीता हमें सिखाते हैं कि जो सरल है वो पहले करें यह आम तोर पर यह कहा जाता है और एक्जाम में तो खास तोर पर बार बार कहा जाता है जो सवराल उसको पहले करो भई जब टाइम बचेगा तब वो कठीन है उसको हाथ लगाना लेकिन पढ़ाई को लेकर मैं समयता हूं यह सला आवशक नहीं है और उप्योग भी नहीं है मैं जरा इन चीज़ को अलग नजेरिय से देखता हूं मैं कहता हूं जब कि पढ़ाई की बात हो तो कठीन जो है उसको पहले लिजा आपका माइंड फ्रेश है आप खुद फ्रेश है उसको एटेंड करने का प्रयास की थी जब कठीन को एटेंड करेंगे तो सरल तो और भी आ आवाऄनम रही करता कि जब मैं मुक्ह मंतरी था मुझे भी बहुत बढ़ता है और चीजों को समय ना पड़ता है कि तो मैं क्या करता था जो मुष्खिल वाकोट, चिसके निर्ने जोल्य गंबीर्य होटे है मैं मेरे सुबह चुरु करता हूं स्बीर्र हो तो कठीन चीज़ कि वो मेरा अलग मूड होता है मैं चीजों को बिलकुल तेजी से समझ लेता हूं निरने करने की दिशा में आगे बढ़ता हूं मैंने अपना एक नियम बनाया है और जो सरल चीजे हैं दिन भर की थकान के बाद रात देर हो जाती है तो चलो भाई अब उनको मैं ज्यादा दिम मुकाबला करने लिए निकल पड़ता हूं आपको बले कुछ सब्जेक मुश्किल लगते हो यह कोई आपके जीवन में कोई कमी नहीं है आप बस यह ध्यान रखिए कि इस मुश्किल लगने वाले सब्जेक की पढ़ाई से खुद को दूर मत कीजिए उसे भागिए मर्थ